Hello friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल sahosoft solutions पर। सीरीज में मैं आपके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें हम ये देखेंगे कि Angular 7 के अंदर हम cookies कैसे यूज करते हैं, cookies का क्या कंसेप्ट होता है, कितने मेथड्स होते हैं, इसको हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे इस वीडियो tutorial में, वो भी स्टेप बाय स्टेप कि हम किस तरीके से cookies को सेट करते हैं, क्यों करते हैं और उसको कैसे गेट करते हैं। अगर हमें cookies को डिलीट करना हो तो उसको कैसे करेंगे, सब कुछ हम इस वीडियो में विद कोडिंग देखेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो का आप लास्ट तक देखिए ताकि आपका cookies का कंसेप्ट बिल्कुल ही क्लियर हो जाए,
अगर आप भी चाहते हैं कि Angular में अपना करियर बनाएं तो आपको हमारा online class ज्वाइन करना चाहिए, जिसमें हम बिल्कुल कॉर्पोरेट लेवल की ट्रेनिंग देते हैं, जिसमें आपको Angular की बेसिक से एडवांस लेवल की ट्रेनिंग दी जाती है और साथ ही साथ Angular की Live Project पर भी ट्रेनिंग दी जाती है, जिसके लिए आपको हमारे वेबसाइट sahosoft.com पर जाना होगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो जल्दी ही इनरोलमेंट करिए। Thank you.
क्योंकि आए दिन आजकल इंटरव्यूज में भी बहुत सारे क्वेश्चन रेज होते हैं cookies से, और वहां पर आपसे कोड भी लिखवाए जाते हैं कि cookies डिलीट करने का कोड लिख कर दिखाओ या फिर cookies को कैसे सेट करते हैं उसका दिखाओ, इसको कैसे इंस्टॉल करते हैं इसको भी पूछे जाते हैं कि कैसे हम इंस्टॉल करते हैं। तो दोस्तों इससे पहले कि मैं इस वीडियो tutorial को स्टार्ट करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन को क्लिक कर लें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब ऐप और ईमेल में मिलती रहे। दोस्तों आपको एक चीज़ और मैं बताते चलूं कि हमारा वेबसाइट लॉन्च हो चुका है जिसका नाम है W W W dot sahosoft tutorials dot com, right. उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से आप Angular 7 के बारे में डिटेल्स में इंफॉर्मेशन गेट कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, जो कि आज के डेट में कहीं भी अवेलेबल नहीं है। एक जगह पर एक ऐसा प्लेस है हमारा वेबसाइट जहां पर एक जगह पर सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिल सकता है Angular 7 से रिलेटेड। अभी हमारे वेबसाइट पर Angular 7 से रिलेटेड मटेरियल अवेलेबल है। आए दिन आगे आने वाले दिनों में हम बहुत सारे कोर्सेज के मटेरियल डालेंगे जहां से आप इजीली रीड कर पाएंगे। तो दोस्तों जैसे ही हमारा वेबसाइट आप ओपन करेंगे वहां पर आपको एक नोटिफिकेशन का पॉपअप आएगा, उसको आप अलाउ कर लेंगे तो आपको क्या होगा कि जब भी हम कोई अपडेट डालेंगे अपने वेबसाइट पर तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा। तो एक बार ज़रूर विजिट कीजिए, आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि सारा इन्फॉर्मेशन आपको जो भी हमारे वीडियोज में अवेलेबल है उससे ज़्यादा ही इन्फॉर्मेशन हमारे वेबसाइट पर अवेलेबल है, जहां से आप इजीली पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो tutorial को। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि Angular cookies होता क्या है, मीन्स कि cookies होता क्या है। तो दोस्तों cookies क्या होता है कि एक स्मॉल पीस ऑफ डेटा होता है जो कि हम वेबसाइट से सेंड करते हैं और यूजर के मशीन पर, मीन्स कि यूजर के ब्राउजर में हम उसको सेव कर देते हैं, ताकि हम आगे जब भी यूजर उस ब्राउजर में हमारे वेबसाइट के या फिर हमारे एप्लीकेशन को ओपन करे तो वो डेटा हम यूज कर सकें। जनरली दोस्तों हम करते क्या है कि कुछ इंफॉर्मेशन यूजर से रिलेटेड या फिर कुछ ऐसे डेटा को हम cookies में सेव करते हैं जो कि जनरली यूज होते रहते हैं उस एप्लीकेशन में, राइट। जैसे कि मान लो दोस्तों कि ताकि हमारा वेबसाइट तुरंत के तुरंत लोड हो जाए। मान लो दोस्तों हम कोई सीएसएस हुआ या फिर कोई स्क्रिप्ट हुआ हम cookies में सेव करा दिए जो कि लोड होने में टाइम लगता है, तो क्या होगा कि फर्स्ट टाइम ही एक बार ही वो लोड होने में टाइम लगेगा, अगली बार से क्या करेगा कि उसको cookies से उठा लेगा। या फिर हम यूजर से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन हम क्या करते हैं कि cookies में सेव कर देते हैं यूजर के ब्राउजर में ही, ताकि अगली बार जब यूजर उसमें ब्राउजर में हिट करे हमारे एप्लीकेशन को तो वो डेटा जो है वो हमारे cookies से गेट कर सके, ताकि हमारा एप्लीकेशन का परफॉर्मेंस फास्ट हो जाए, राइट। या फिर हम इसको ऑथेंटिकेशन के लिए भी यूज कर लेते हैं, ताकि हम जो cookies में डेटा होता है तो उस सेशन के लिए हम एक पेज से दूसरे पेज पर उसको इजीली यूज कर लेते हैं, cookies से गेट कर लेते हैं। तो बहुत सारे सिनेरियो बनते हैं cookies को कि, कि क्यों हम यूज करें, राइट। तो दोस्तों जब आगे आप पढ़ेंगे, आगे देखेंगे तो आपको और अच्छा कंसेप्ट क्लियर होगा कि cookies हम क्यों यूज करते हैं। तो चलिए इसका हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि इसको इंस्टॉल कैसे करते हैं और कैसे इसको यूज करते हैं, राइट। दोस्तों सबसे पहले तो हम आपको बताएंगे कि इसको इंस्टॉल करते कैसे हैं, राइट। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए दोस्तों क्या लिखते हैं कि npm install dash dash save ngx, means कि दोस्तों ngx library क्या यह है, ngx dash cookie dash service, right. इस कमांड को जैसे ही हम अपने टर्मिनल में कॉपी करके पेस्ट करते हैं या फिर टाइप करते हैं, उसके बाद इंटर हिट करते हैं तो हमारे एप्लीकेशन में cookies इंस्टॉल हो जाता है। उसके बाद ही हम इसको यूज कर पाएंगे, राइट। दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा कि कुकी हम यूज क्यों करते हैं। कुकी हम यूजर के ब्राउजर में कुछ ऐसे इंफॉर्मेशन को सेव करने के लिए यूज करते हैं ताकि उसको हम यूज कर सकें बार बार, जो बार बार यूज में आ रहा हो, राइट। तो दोस्तों चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद कोड करके देखते हैं। तो दोस्तों ये है प्रोजेक्ट जहां पर हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे। तो दोस्तों जैसा कि मैंने सबसे पहले क्या बताया कि उसको हम इंस्टॉल करेंगे। तो इंस्टॉल करने के लिए दोस्तों हमें टाइप करना होगा npm install, राइट, या फिर यहाँ पर हम कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं ये कमांड। उसके बाद दोस्तों जैसे हम इसको इंटर करेंगे, इंटर हिट करेंगे, उसके बाद इंस्टॉल होना स्टार्ट करेगा। थोड़ा सा टाइम लगता है, आप उसको थोड़ा सा वेट करेंगे इसके लिए, आप मैक्सिमम वन टू टू मिनट लगता है इसको इंस्टॉल होने में। उसके बाद इंफॉर्मेशन आ जाएगा कि you have successfully installed. तो ये इंस्टॉल हो रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इंस्टॉल हो चुका है। अब अब क्या करेंगे दोस्तों कि मीन्स कि अब हमारा जो एप्लीकेशन है कुकी यूज कर सकता है। मीन्स कि इस एप्लीकेशन में हमने कुकी इंस्टॉल कर लिया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों कि सबसे पहले जाएंगे app dot module dot T S file में, और यहाँ पर हम क्या करेंगे कि सर्विस के अंदर, प्रोवाइडर के अंदर इसके सर्विस को हम इंपोर्ट कर लेंगे, राइट। यहाँ पर लिखेंगे हम कुकी सर्विस, राइट। और इसको हमें क्या करना होगा दोस्तों कि यहाँ पर इंपोर्ट करना होगा, कहाँ से, एन जी एक्स लाइब्रेरी से। यहाँ पर यहाँ पर लिखेंगे इंपोर्ट, उसके बाद लिखेंगे हम कुकी सर्विस और यहाँ पर लिखेंगे फ्रॉम यहाँ पर एन जी एक्स सर्विस से, राइट। तो मीन्स कि हमारा एक स्टेप ये भी पूरा हुआ। अगले स्टेप में दोस्तों हम क्या करेंगे कि हम जाएंगे जिस कंपोनेंट पर हमें यूज करना है उस कंपोनेंट पर हम इसे इंजेक्ट करेंगे, राइट। तो यहाँ पर हम इंजेक्ट कर लेंगे, कंस्ट्रक्टर के अंदर इसे इंजेक्ट करेंगे, लिखेंगे प्राइवेट, उसके बाद लिखेंगे कुकी, राइट। उसके बाद दोस्तों इस सर्विस से हम कुकी सर्विस से हम क्या करेंगे कि कुकी सर्विस को इंजेक्ट कर लेंगे। जैसे ही यहाँ पर हम इंजेक्ट करेंगे दोस्तों, आप यहाँ पर देख लीजिए कि इसको इंपोर्ट भी कर दिया, राइट। तो इसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों कि अब हम जाएंगे एच टी एम एल पेज पर। हम चाहते हैं कि किसी बटन के क्लिक पर हम उसको, इसके cookies को हम सेट कर दें यूजर के ब्राउजर में। मीन्स कि जैसे ही इस बटन पर क्लिक करे यूजर, तो हम जो भी इंफॉर्मेशन अपना है उसको हम उसके ब्राउजर के cookies में सेव कर दें, राइट। तो उसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ कि इस एप्लीकेशन को पहले एक बार रन करा के दिखाता हूँ कि अभी हमारे ब्राउजर में क्या दिखता है, और cookies को भी देख लेते हैं कि cookies में क्या अवेलेबल है। उसके बाद हम कुकी जब सेव करेंगे, सेट करेंगे, तो आपको समझ में आएगा कि हमने जो अभी सेट किया वही वहां पर सेव हो रहा है, राइट। तो इसके लिए क्या करना, पहले इस एप्लीकेशन को सर्व कर लेते हैं देखने के लिए, राइट। एनजी सर्व, थोड़ा सा वेट करेंगे, ये सर्व हो जाएगा। उसके बाद हम चलेंगे ब्राउजर में और देखेंगे कि क्या रन कर रहा है ब्राउजर में, अभी क्या है, और बटन का कोड करने के बाद क्या दिखता है और ब्राउजर में कैसे सेट होता है, इसको हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे अभी, राइट। तो ये सक्सेसफुली कंपाइल्ड हो चुका है। चलते हैं ब्राउजर में, और दोस्तों हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ब्राउजर में केवल दिख रहा है welcome to sahosoft solutions, जो कि हमारे यहाँ से आ रहा है। हमने यहाँ पर टाइटल में टाइटल को वेलकम टू टाइटल को बाइंड किया है, और ये हमारा टाइटल कहाँ से आ रहा है, यहाँ से sahosoft solutions, मीन्स कि welcome to sahosoft solutions केवल दिख रहा है हमारे ब्राउजर में, राइट। और ब्राउजर का हम cookies को भी देख लेते हैं कि cookies में अभी क्या है अवेलेबल, या जब हम cookies में कुछ सेट करेंगे तो क्या दिखेगा, राइट। यहाँ पर cookies देखने के लिए दोस्तों हम क्या करेंगे कि यहाँ पर राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर ओपन हो जाएगा। उसके बाद हम थोड़ा सा इसको बड़ा करेंगे और इसके बाद हम इसके एप्लीकेशन में जाएंगे, राइट। एप्लीकेशन के अंदर आप देखेंगे यहाँ पर cookies होता है, और ये हमारे ब्राउजर जो कि यूआरएल है ब्राउजर का। यहाँ पर देखिए cookies में केवल क्या है, एक इसी तरीके से ऐड करके हमने देखा था, वो ऐड किया हुआ है, ऑलरेडी एडेड था, राइट। तो यहाँ पर अब जो भी हम ऐड करेंगे यहाँ पर नीचे आना चाहिए, राइट। तो चलिए अब कोड करते हैं cookies को ऐड करने के लिए, राइट। तो उसके लिए दोस्तों जैसा कि मैंने बोला कि एक बटन हम बनाएंगे, तो एच टी एम एल पेज पर चलेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर हम क्या करते हैं कि एक बटन बनाते हैं। पहले एक बी आर टैग ले लेते हैं ताकि हमारा जो बटन आए नीचे आए, राइट। और यहाँ पर लिखेंगे हम बटन, राइट, टाइप, यहाँ पर हम लिख लेंगे बटन टाइप का होगा, राइट। और यहाँ पर हम लिख लेंगे क्लिक मी, राइट। उसके बाद दोस्तों हम चाहते हैं कि इसके क्लिक पर करें, तो हम यहाँ पर क्लिक का एक इवेंट बनाएंगे, राइट। उसके बाद हम यहाँ पर एक मेथड बना लेते हैं जिसमें हम कॉल करेंगे क्लिक, राइट। अब इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, इस मेथड को हम डिफाइन करेंगे अपने कंपोनेंट में यहाँ पर, राइट। यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों कि इसको हम डिफाइन कर लेते हैं यहाँ पर, और इसमें हम दोस्तों एक चीज़ आपको दिखाते हैं पहले कि ये फंक्शन जो हमारा कॉल करने पर कैसे यूज में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसके लिए हम एक चेक कर लेते हैं इसको, कंसोल डॉट लॉग, राइट, और इसमें हम एक डाल लेते हैं हेलो, राइट। अब इसको जैसे हम सेव करने के बाद ब्राउजर में देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कि हमारे ब्राउजर में क्लिक मी का बटन आ गया। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए अभी हम इसको अगर रिफ्रेश भी करते हैं तो यहाँ पर कोई कुकी रिफ्रेश नहीं आ रहा है। हम कंसोल में जाकर देख सकते हैं, यहाँ पर जैसे ही हमने क्लिक मी लिखा तो हेलो आ गया, राइट। देखिए दो बार हो गया, जितना बार क्लिक करेंगे उतना बार हेलो लॉग में जाएगा। देखिए चार, यहाँ पर काउंट देखिए यहाँ पर बढ़ता जा रहा है, सेवन हो गया, यहाँ पर एट नाइन टेन इस तरीके से, राइट। तो अब दोस्तों हम इस बटन क्लिक पर cookies को सेट करेंगे, राइट। तो उसके लिए दोस्तों क्या होता है, कोड होता है हमारा, यहाँ पर हम लिखेंगे this dot cookie, right, dot set. इसमें दोस्तों हम दो पैरामीटर भेज सकते हैं यहाँ पर, एक तो होता है कि नेम और उसके बाद वैल्यू। यहाँ पर मान लो दोस्तों हमने लिख दिया यूजर, राइट, यूजर आईडी हमने लिख दिया, और यहाँ पर हम मान लो दोस्तों हम यूजर आईडी का जो वैल्यू है उसको हम यहाँ पर सेट करना चाहते हैं, तो हम मान लो दोस्तों हम A B C user ID है, ये हमने सेट कर दिया, राइट। तो इसको हम चाहते हैं कुकी में सेट हो जाए, तो जैसे ही दोस्तों हम बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वहां पर ब्राउजर में, चलिए मैं दिखाता हूं, वहां पर cookies में जाकर ये सेट हो जाएगा, राइट।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैं पहले आपको दिखा दूं कि यहाँ पर अभी कुछ भी नहीं है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा, क्लिक मी, क्लिक मी करने के बाद जैसे ही इसमें cookies के रिफ्रेश करूंगा, आप देखेंगे यहाँ पर यूजर आ गया, यूजर आईडी एबीसी जो मैंने अभी डाला, राइट। उसी तरीके से आप मल्टीपल डाल सकते हैं, कुकी सेट कर सकते हैं। एक और मान लो दोस्तों मैंने सेट किया this dot cookie dot set, उसके बाद मैंने दोस्तों मान लो दोस्तों यहाँ पर लिख लिया कि यूजर टाइप, राइट, और यहाँ पर मैंने मान लो दोस्तों लिख लिया एडमिन, कुछ भी जो भी हम रखना चाहते हैं एज पर योर रिक्वायरमेंट, इसको सेव किया। उसके बाद हम ब्राउजर में चलते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों कि जैसे ही मैं क्लिक में लिखूंगा, क्लिक में किया, उसके बाद जैसे ही रिफ्रेश करूंगा, रिफ्रेश करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आ गया यूजर टाइप एडमिन, राइट। तो अब इसको दोस्तों गेट करने के लिए अगर मुझे गेट करना हो तो गेट कैसे करेंगे उसको भी मैं आपको दिखाता हूँ। अभी चलते हैं इसमें और यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों कि मैं एक अलर्ट ले लेता हूँ, राइट, अलर्ट लिखना है और इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर लिख सकते हैं दोस्तों कि this dot this dot cookie dot get, right, और इसमें हम पास कर सकते हैं दोस्तों जिस cookies को हमें गेट करना हो, राइट। और जैसे ही इसको हम सेव करेंगे दोस्तों, उसके बाद हम ब्राउजर में देखेंगे अभी, तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि हमने यूजर आईडी डाला है, इसको गेट करना है हमें। तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करूंगा तो हमारे अलर्ट में आ जाएगा एबीसी, मीन्स कि हम सेट भी कर सकते हैं, इसको गेट भी कर सकते हैं। और बाद में दोस्तों हमें ऐसा भी रिक्वायरमेंट हो सकता है कि इसे हमें डिलीट करना है, तो उसको भी हम यूज कर सकते हैं यहाँ पर, राइट। यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों कि यहाँ पर हम लिखेंगे जिसको हमें डिलीट करना है, राइट, यहाँ पर लिखेंगे this dot cookie dot delete, right, और यहाँ पर हम लिख सकते हैं जिसको डिलीट करना है यूजर आईडी, यूजर आईडी के मान लो दोस्तों हमें डिलीट करना है। अब इसको हम अलर्ट को हटा देते हैं क्योंकि इसी को हम डिलीट करने जा रहे हैं, राइट। इसको हम सेव करेंगे, उसके बाद हम ब्राउजर में चलते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर जैसे ही मैं इस पर क्लिक मी पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर देखिए अभी दिख रहा है, जैसे ही इसको रिफ्रेश करूंगा मैं, यहाँ पर देखिए यूजर आईडी डिलीट हो चुका है, राइट। तो ये होता है दोस्तों कि हम कैसे सेट करते हैं, कैसे इसको गेट करते हैं, कैसे डिलीट करते हैं। कुछ अलग और भी मेथड्स होते हैं, इसको मैं दिखाता हूँ क्या क्या मेथड होता है। तो ये दोस्तों कुछ मेथड्स हैं cookies के जिसको हम जनरली यूज करते हैं। जैसे चेक के लिए हम ये मेथड क्या करता है, cookies के एग्जिस्टेंस को चेक करता है कि ये इसमें हम पास करेंगे कि ये कुकी एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। गेट करने के लिए गेट यूज करते हैं, गेट ऑल, जितने भी cookies को है उनको सबको गेट करना हो तो हम गेट ऑल करते हैं। सेट करने के लिए सेट होता है। उसके बाद अगर डिलीट करना हो किसी पार्टिकुलर cookies को, जैसा कि मैंने अभी प्रैक्टिकल करके दिखाया, उसको हम डिलीट यूज करके करते हैं। अगर हमें सारे cookies को डिलीट करना है उस यूजर के ब्राउजर से तो हम डिलीट ऑल करते हैं, राइट। तो दोस्तों आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि cookies हम कैसे यूज करते हैं और क्या कंसेप्ट होता है, कौन-कौन से मेथड होते हैं। फिर भी aapke mind me कोई कंफ्यूजन हो दोस्तों तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिए। और दोस्तों Angular 7 अगर आप, अ, डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट पर विजिट कीजिए, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो दोस्तों चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।
अगर आप बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज लेना चाहते हैं, देखिए Angular 10 सीखना और Angular 10 में काम करना बोथ आर डिफरेंट थिंग, क्योंकि अगर आप कहीं इंटरव्यू देने जाते हैं तो Angular 10 में केवल Angular 10 का ही कंसेप्ट नहीं पूछा जाएगा, या वहाँ पर आप काम करने जाएंगे तो केवल Angular 10 का नॉलेज रखने से ही आप प्रोजेक्ट नहीं डेवलप करने रहेंगे, क्योंकि इसकी कुछ सपोर्टिंग चीज़ें हैं उसके बारे में भी आपको प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। जैसे Angular 10 में काम करने के लिए आपको टाइप स्क्रिप्ट आना चाहिए, तो टाइप स्क्रिप्ट आना चाहिए। उसके बाद आर एक्स जे एस लाइब्रेरी के बारे में नॉलेज होना चाहिए, Angular material bootstrap Angular में यूज करने आना चाहिए, ए पी आई लिखना, ए पी आई कंज्यूम करने आना चाहिए, प्रोजेक्ट के बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो इसलिए मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आप बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना चाहते हैं, एक बहुत ही बड़े कॉर्पोरेट लेवल कंपनी में काम करना चाहते हैं, तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हम online class में ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं Angular से रिलेटेड सारे चीज़ों का, जैसे कि फुल टाइप स्क्रिप्ट बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक, Angular 10, यहाँ तक कि Angular 2 से लेकर 9 तक के भी रिकमेंडेड सारे चेंजेज वो सारे बताए जाएंगे। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपने 10 सीख लिया तो 10 में ही काम मिलेगा किसी कंपनी में, हो सकता है कि 5 में मिल जाए, 6 में मिल जाए, तो इसलिए आपको उनके बारे में भी नॉलेज होना चाहिए। तो इसलिए हम जब ट्रेनिंग देते हैं तो सारे कंसेप्ट आपको बताते हैं। उसके बाद Angular में जो कोड होता है टाइप स्क्रिप्ट में होता है, तो पूरा टाइप स्क्रिप्ट भी आपको हम पढ़ाते हैं अपने online class में। उसके बाद हम आर एक्स जे एस लाइब्रेरी जो Angular का हर्ट माना जाता है, बहुत लोग कम नहीं पढ़ाते हैं, उसको भी हम अपने ट्रेनिंग में प्रोवाइड कराते हैं। उसके बाद Angular material bootstrap use करना सिखाएंगे Angular के साथ। उसके बाद वेब ए पी आई कंज्यूम करना, क्रिएट करना, कोई भी किसी भी लैंग्वेज में डेवलप किया हुआ रेस्ट ए पी आई उसको कंज्यूम करना, सारा चीज़ हम आपको बताएंगे। उसके बाद हम प्रोजेक्ट डेवलप करना सिखाएंगे, ठीक है। Project Training में हमने वो प्रोजेक्ट चूज किया जो कि, आ, बहुत ही ट्रेंडिंग में, जैसे ई कॉमर्स का एप्लीकेशन जिसमें कि सारे कंसेप्ट यूज हो जाते हैं, यहाँ तक कि payment gateway integration, every concept will be cover in this project training. तो आप बिल्कुल ही अच्छे तरीके से सीखना चाहते हैं तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर सारा चीज़ एक बार में आपको मिल जाएगा।